तो भाई आज मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ साल 2019 में आई एक बेहतरीन Indonesian horror movie को, जिसका नाम है tembanglingsir. इस मूवी को डायरेक्ट किया है रिजल मोन्तावनी ने और इनकी मूवीज काफी इंटरेस्टिंग होती हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो और ये कॉन्सेप्ट जरूर पसंद आएगा। तो अगर आप चैनल पर नए हैं और पहली बार वीडियो को देख रहे हैं तो मेक श्योर कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर हम ढेर सारी इंटरेस्टिंग वीडियोस को लाते रहते हैं। तो चलिए अब बिना किसी देरी के चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। तो मूवी की शुरुआत होती है और हम रात के टाइम में एक घर को देखते हैं। घर के अंदर नवंग नाम की एक लेडी होती है जो कि Lingsir Wengi नाम का एक गाना गा रही होती है, जो कि इविल स्पिरिट्स को दूर रखने के लिए गाया जाता है। लेकिन हम यहाँ पर ये देख पाते हैं कि जैसे जैसे नवंग गाना गाती जा रही थी उसके घर के आसपास की चीजें हिल रही होती हैं और कुछ ही देर के बाद हम ये देखते हैं कि कुछ पेड़ों की जो जड़ें होती हैं वो नवंग के घर में एंटर कर जाती हैं और उसको जकड़ कर Lingsir Wengi गाने से रोक देती हैं। नवंग ये सब देखकर चिल्लाती है और तभी उसकी बेटी Mala, जो कि पीछे के कमरे में सो रही होती है, वो चीख सुनकर बाहर आती है। उसके बाहर आते ही वो पेड़ों की जो जड़ें होती हैं वो Mala पर बहुत ही तेजी से अटैक कर देती है, जैसे कि Mala ही उनका टारगेट हो। अब नवंग जल्दी से खड़ी होती है और पास पड़े हुए लैंप को उठाकर उन पेड़ों की जड़ों पर फेंक देती है जिसने कि Mala को जकड़ के रखा हुआ था, और इस तरह से नवंग Mala को छुड़ा लेती है। लेकिन इसके बाद में लैंप के जरिए जो आग लगी थी वो पूरे घर में फैल जाती है और घर चारों तरफ से जलने लगता है। अब ज्यादा धुआं होने की वजह से Mala बेहोश हो जाती है और नवंग आग की चपेट में आ जाती है, जिसके चलते उसकी मौत हो जाती है। फिर आखिर में हम ये देखते हैं कि एक पतली सी जड़ जो होती है वो Mala के माउथ में एंटर कर जाती है और तभी यहाँ पर ब्लैकआउट हो जाता है। अब ब्लैकआउट होने के बाद में Mala को हम हॉस्पिटल में देखते हैं, जो कि काफी टाइम तक बेहोश रहने के बाद में उठी होती है और वो बोल नहीं पाती। डॉक्टर यहाँ पर Mala के गले को चेक करता है और Mala के अंकल Gatot से ये बताता है कि Mala के गले के अंदर एक इन्फेक्शन हो गया है, जिसके चलते वो कुछ हफ्तों तक नहीं बोल पाएगी और इसमें कोई भी टेंशन लेने वाली बात नहीं है। फिर हम ये देखते हैं कि Mala की आंटी अमेंडा उसके पास में जाती है और ये कहती है कि उसको टेंशन लेने की कोई भी जरूरत नहीं है, क्योंकि अब वही उसका ख्याल रखेंगे और वही उसका परिवार भी है। अब Mala के हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होने के बाद हम देखते हैं कि Gatot और अमेंडा उसे अपने घर पर ले जाते हैं और इसी दौरान वो अपने कजन ब्रदर Ronald से मिलती है, जो कि Mala को तुरंत as a family member accept कर लेता है। और यहाँ पर वो उसको ये सजेस्ट करता है कि अगर उसको कुछ भी बोलना हो तो वो यहाँ पर स्लेट के ऊपर चौक से लिखकर सबको बता सकती है, जो कि काफी अच्छा आइडिया है। खैर शाम के वक्त हम ये देखते हैं कि जब Gatot की बेटी Daisy घर पर आती है, वो Mala को देखकर कुछ खास खुश नहीं होती और थोड़ा अनकंफर्टेबल फील करती है, लेकिन ये बात वो किसी से भी नहीं कहती। अब हम ये देखते हैं कि Gatot अपनी बेटी Daisy को रात को देर से घर आने पर डांटने लगता है। तभी Daisy ये कहती है कि वो अपने फ्रेंड्स के साथ में सेवनटीन्थ बर्थडे बाहर सेलिब्रेट करने के लिए प्लान बना रही थी और इसलिए वो लेट हो गई। अब Gatot यहाँ पर Daisy को बाहर बर्थडे सेलिब्रेट करने से मना कर देता है और ये कहता है कि ये मौका उसको एटीन्थ बर्थडे पर मिलेगा। तभी यहाँ पर सीन शिफ्ट होता है और हम रात को सभी को सोता हुआ देख पाते हैं। तभी Mala के रूम के गेट पर एक दस्तक होती है। Mala उठती है और चारों तरफ देखने पर उसे कुछ भी नहीं दिखता।
मगर जब माला मिरर पर लगा हुआ पर्दा हटाती है तो उसे एक बेहद ही डरावनी स्पिरिट दिखाई देती है, जो कि बाहर आ जाती है और माला से ये कहती है कि वो तुम्हें लेने आ रही है, Lingsir Wengi को याद रखना। अब ये स्पिरिट कौन है और वो माला को Lingsir Wengi को याद रखने की चेतावनी क्यों दे रही है, इसके बारे में हम थोड़ी देर में जानेंगे। अब अगले दिन हम देखते हैं कि सुबह सुबह देसी की दो दोस्त उससे मिलने आती हैं, जिनके नाम होते हैं Gladys और बेला। जब वो दोनों घर में आकर माला को देखती हैं तो वो देसी से पूछती है कि आखिर ये कौन है, मगर देसी उन्हें माला से इंट्रोड्यूस कराना भी जरूरी नहीं समझती, इसलिए वो कहती है कि ये कोई स्पेशल नहीं है और वो अपनी दोस्तों को अपने कमरे में लेकर चली जाती है। फिर हम ये देखते हैं कि देसी की दोस्त कमरे में आकर देसी की ड्राइंग बुक्स को देखती है और ये कहती है कि अभी भी तुमने ये तस्वीरें बनाना नहीं छोड़ा, और साथ में ये भी पूछती है कि आखिर ये है कौन। देसी ये कहती है कि मुझे नहीं पता ये कौन है, मगर ये मेरे सपने में हमेशा आती है, इसलिए मैं इसे अपनी ड्राइंग बुक्स पर बनाती रहती हूँ। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि बाहर Gatot और उनकी मेड रहमा के बीच एक बातचीत चल रही होती है। रहमा Gatot से ये कहती है कि जितनी जल्दी हो सके अपने परिवार को यहाँ से ले जाओ, क्योंकि बुरा वक्त करीब आने वाला है और माला का यहाँ पर होना कोई भी कोइंसिडेंस नहीं है। Gatot ये कहता है कि ये इतना आसान नहीं है, मुझे अमेंडा को ये सब समझाना होगा। यानी कि यहाँ पर जो कोई भी बात है वो यहाँ पर सिर्फ Gatot और रहमा के बीच में है, जिसके बारे में अमेंडा को कोई भी आइडिया नहीं है। और इस घर के अंदर जो कुछ भी supernatural चीजें हो रही हैं इसके बारे में इन दोनों को पूरा पूरा आइडिया है। खैर इसके बाद में हम देखते हैं कि Gatot अपने रूम में टेंशन में खड़ा हुआ होता है और तभी वहां पर अमेंडा आ जाती है और कहती है कि जब से माला घर पर आई है तुम खोए खोए से रहते हो, अगर तुम्हारे मन में कोई बात है तुम मुझसे शेयर कर सकते हो। तभी Gatot ये कहता है कि अब टाइम आ गया है कि मैं तुम्हें एक राज की बात बताऊं। और फिर Gatot अमेंडा को एक रूम में ले जाता है जिसे Gatot हमेशा बंद रखता था। रूम के अंदर जाने पर अमेंडा देखती है कि वहां पर पूजा घर बना हुआ है और कुछ क्रीपी चीजों को बहुत ही अच्छे से अरेंज करके रखा गया था। अब Gatot रूम में जाते ही एक मूर्ति के सामने बैठकर उसकी पूजा करने लगता है और वो अमेंडा से ये कहता है कि ये Kanjeng Ratu है और इन्होंने ही हमें ये सब कुछ दिया है। अब Gatot यहाँ पर जिस तरह से बिहेव कर रहा था वो अमेंडा को बिल्कुल भी पसंद नहीं आता और वो Kanjeng Ratu को देखकर भी डर रही होती है, इसलिए वो वहां से बार बार बाहर जाने के लिए बोलती है। Gatot ये कहता है कि तुम डरो मत, मैं तुम्हें सब कुछ समझा दूंगा, बस तुम शांति से मेरी बात सुनना। अब इसके बाद में Gatot अमेंडा को लेकर एक लॉन्ग ड्राइव पर चला जाता है ताकि शांति और प्रिवेसी में वो अमेंडा को सब कुछ बता सके। अब जंगल की एक शांत जगह पर आकर Gatot और अमेंडा कार से बाहर निकलते हैं और तब Gatot ये बताता है कि जब मैं छोटा था तब मेरे पापा मर गए थे और मेरे ऊपर ढेर सारा कर्ज छोड़ गए थे, मगर मैं एक अच्छी जिंदगी जीना चाहता था जैसे कि बाकी लोग जीते हैं। और तब जाकर उसने Kanjeng Ratu के बारे में सुना और Kanjeng Ratu की पूजा करने के बाद उसने उससे एक डील कर ली थी जिसके बदले में उसको Kanjeng Ratu से ढेर सारा पैसा मिलने लगा। और इसके बाद में उसने अपने परिवार को वो लग्जूरियस लाइफ दी जो उसने हमेशा से सोची थी। अब अमेंडा ये पूछती है कि आखिरकार उसने बदले में उसे ऐसी क्या डील करी थी और ऐसी क्या चीज देने का वादा किया जिससे उसको इतना पैसा मिला। और तब जाकर Gatot एक शॉकिंग बात रिवील करता है कि उसने Kanjeng Ratu को बदले में अपने एक बच्चे को सेक्रीफाइस करने का वादा कर दिया था।
अब इस बात को सुनते ही अमेंडा के होश उड़ जाते हैं और वो पूछती है कि क्या तुम देसी को उसे देने वाले हो? तो Gatot ये कहता है कि नहीं। अब अमेंडा रोते हुए पूछती है कि वो फिर किसका सेक्रीफाइस करेगा? तभी Gatot ये बोलता है कि वो माला को सेक्रीफाइस करने वाला है। और दोस्तों, अब यहाँ पर खुलते हैं असली पत्ते। असल में यहाँ पर माला और देसी फ्रेटर्नल ट्विंस हैं, जिन्हें Gatot ने जन्म से ही अलग कर दिया था। अब मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ कि फ्रेटर्नल ट्विंस वो ट्विंस होते हैं जो कि एक दूसरे से शक्ल वाइज मैच नहीं करते। इसलिए अभी तक कोई ये बात नहीं पहचान पाया कि माला और देसी यहाँ पर ट्विंस हैं। और ये बात सिर्फ घर के अंदर Gatot और घर की मेड रहमा को ही पता था। खैर, अब इस बातचीत के बाद में वो दोनों घर की ओर निकल जाते हैं और दूसरी तरफ घर के अंदर हम ये देखते हैं कि Ronald के साथ में खेलते हुए माला उसी रूम के अंदर चली जाती है जिसमें Gatot Kanjeng Ratu की पूजा करता था। अब वहां पर आने पर माला को वही स्पिरिट दोबारा दिखाई देती है जो कि उसे घर में पहली रात को दिखी थी। उसे देखते ही माला बेहद डर जाती है, मगर वो अपने गले से चीख की आवाज नहीं निकाल पाती। वो स्पिरिट अब माला के पास में आती है और वो उसे चुप रहने का इशारा करती है और फिर वो माला को एक कागज का टुकड़ा देकर वहां से गायब हो जाती है। और अभी तक हम ये नोटिस कर पाते हैं कि ये जो स्पिरिट है वो माला के सामने बार बार अपीयर तो हो रही है, लेकिन वो यहाँ पर माला को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहती बल्कि कुछ बताना चाहती है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि Gatot और अमेंडा बस जंगल में गोल गोल घूम रहे होते हैं और घर तक पहुंच ही नहीं पाते। इसका मतलब यह है कि Kanjeng Ratu नहीं चाहती कि Gatot और अमेंडा घर तक पहुंचे और आज वो किसी भी हाल में Gatot के बच्चों की सोल्स को लेकर ही रहेगी। अब यहाँ घर पर हम ये देखते हैं कि देसी की वो दोनों दोस्त जो होती हैं वो उसी पूजा घर वाले रूम में घूमती हुई चली जाती हैं और वहां रूम में मस्ती करने लगती हैं। तभी Kanjeng Ratu वहां पर आकर दोनों लड़कियों को अपना असली रूप दिखाती है या फिर दिखाता है। असल में यहाँ पर स्टोरीज की बात करें तो Kanjeng Ratu एक प्रिंसेस है जो कि यहाँ पर मेल या फिर फीमेल दोनों ही रूपों में दिख सकती है। तो इसको आप दिखता बोलो या फिर दिखती बोलो, वो आपके ऊपर है। खैर, यहाँ पर Kanjeng Ratu का असली रूप देखकर यहाँ पर ये दोनों लड़कियां डर जाती हैं और घर से बाहर भाग जाती हैं और जंगल के अंदर भटक जाती हैं। फिर हम देखते हैं कि माला उस कागज के टुकड़े को लेकर Gatot के स्टडी रूम में छानबीन के लिए चली जाती है और वहां पर उसे एक बहुत ही पुरानी किताब मिलती है जिसके अंदर कुछ बेहद पुरानी फोटोग्राफ्स रखी हुई थी। अब माला को उन फोटोग्राफ्स में से कई सारी फोटोग्राफ्स मिलती हैं जिसमें Gatot और वही स्पिरिट एक साथ है जिसे माला बार बार देखती है और देसी भी इसी की तस्वीर बार बार बनाती रहती है। तभी एक फोटो के पीछे Gatot और मरनी 1996 लिखा होता है, जिससे ये पता चलता है कि Gatot की पहली वाइफ मरनी थी और यहाँ से माला को ये पता चल जाता है कि असल में वो और देसी सगी बहनें हैं और मरनी वो उनकी असली माँ है और वो हमेशा सामने आकर उनकी मदद करना चाहती थी, मगर हम उसकी बात को समझ नहीं पा रहे थे। और दोस्तों, ये वही किताब है जो कि Gatot बार बार पढ़ रहा था, जिसके अंदर यहाँ पर Lingsir Wengi के बारे में भी लिखा हुआ था, यानी कि मरनी ही बार बार Gatot को उस जंगल में खींच कर ले जा रही थी।
Gatot के घुटने पर चोट आना और माला के पैरों में लगी हुई कीचड़ इस बात को साफ बयां करती है कि मरनी यहाँ पर उनकी हेल्प करने की कोशिश कर रही थी और उसके पास में भी कुछ न कुछ शक्तियां यहाँ पर हैं। खैर अब उस किताब के पन्ने पलटने पर माला को एक पेज मिलता है जो कि फटा हुआ था और जब वो उस कागज के टुकड़े को वहां पर लगाती है जो कि यहाँ पर मरनी ने उसको दिया था, यानी कि उसकी स्पिरिट ने, तो वो वहां पर बिल्कुल परफेक्टली फिट हो जाता है। इस पेज पर पूरा Lingsir Wengi लिखा हुआ था जो कि फटे होने की वजह से आधा अधूरा ही दिख रहा था, मगर अब वो पूरा हो चुका था। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि रहमा पजेस हो चुकी है और वो जंगल में देसी की दोनों दोस्तों को जान से मार डालती है ताकि यहाँ पर वो इंटरफेयर ना कर पाए। फिर हम माला को दोबारा देखते हैं, मगर इस बार उसे फ्लैशबैक विजन्स दिख रहे थे जिसमें वो ये देखती है कि मरनी घर में दो लड़कियों को जन्म देती है और वादे के अनुसार Gatot अपनी पहली बेटी यानी कि माला को Kanjeng Ratu को सौंप रहा होता है, मगर मरनी ये होने नहीं देती और जब Kanjeng Ratu माला को लेने वाली होती है तो वो बीच में आ जाती है और Kanjeng Ratu मरनी की सोल को लेकर चली जाती है। अब ये सब जानने के बाद में माला देसी के पास में जाती है और कहती है कि हमें यहाँ से निकलना होगा, मगर देसी माला की किसी बात पर ध्यान नहीं देती और देखते ही देखते थोड़ी ही देर में दोनों लड़कियां पजेस हो जाती हैं और उनकी सोल्स दूसरी दुनिया में Kanjeng Ratu के पास में चली जाती हैं। फिर हम ये देखते हैं कि Gatot और अमेंडा आखिरकार घर पर पहुंच जाते हैं और यहाँ पर हम ये बात भी समझ पाते हैं कि अमेंडा यहाँ पर असल में इन दोनों की ही स्टेप मदर है। खैर अब देखते ही देखते उनकी दोनों बेटियों को पेड़ों की जड़ों ने लपेट रखा होता है और तब वो दोनों अपनी लड़कियों को होश में लाने की कोशिश करती है ताकि वो Kanjeng Ratu के चंगुल से छूट सकें। Gatot यहाँ पर माला को पकड़कर बार बार बोलता है कि माला Lingsir Wengi को पढ़े और जैसे ही माला के कानों तक ये आवाज पहुंचती है तो माला यहाँ पर Lingsir Wengi को पढ़ना चाहती थी, लेकिन उसके गले में वो लकड़ी अटकी हुई थी, जिसके कुछ ही देर के बाद में वो लकड़ी उसके मुंह से बाहर निकल जाती है और यहाँ पर वो Lingsir Wengi को पढ़ना शुरू कर देती है जो कि उसने किताब से याद कर ली थी। और देखते ही देखते सारी पेड़ों की जड़ें पीछे हट जाती हैं और दोनों लड़कियां Kanjeng Ratu के जंगल से छूट जाती हैं। अब मूवी के एंडिंग सीन में हम ये देखते हैं कि Gatot यहाँ पर Kanjeng Ratu के पूजा घर को उजाड़ देता है और फिर सभी लोग यहाँ पर हंसी खुशी रहने लगते हैं और बूम, ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों ये थी tembanglingsir movie की कहानी जो कि एक बढ़िया Indonesian horror movie है। उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और पसंद आई है तो वीडियो को जरूर लाइक कर देना। और अगर यहाँ पर आप Kanjeng Ratu के बारे में और पढ़ना चाहते हैं तो मैं एक आर्टिकल नीचे आपको दे दूंगा, तो जाकर आप जरूर रीड करना, आपको काफी इंटरेस्टिंग लगेगा। और यार अभी तक ना मैं कुछ चीजों में व्यस्त था जिसके बारे में व्लॉग्स वगैरह जल्द ही आने वाले हैं, तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप Vlog channel को जाकर सब्सक्राइब कर सकते हैं क्योंकि काफी इंटरेस्टिंग व्लॉग सबसे आने वाले हैं। और यही रीजन है कि मैं पिछले वीक वीडियो अपलोड नहीं कर पाया था, लेकिन अब से वीडियोस रेगुलरली आने वाली हैं, वो भी काफी इंटरेस्टिंग और काफी भारी मात्रा में। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मैं आप सबको मिलता हूं अगली वीडियो के साथ में, तब तक के लिए।